rajasthan के sikar जिले का कुख्यात गैंगस्टर राजू ठेहट, जो आनंदपाल का सबसे बड़ा दुश्मन था, इस दुनिया में नहीं है, उसकी हत्या हो चुकी है, उसका अंतिम संस्कार भी हो चुका है। उसके घर वाले, उसके परिजन, उसके चाहने वाले अब उसे इंसाफ दिलाने के लिए सोशल मीडिया पर या फिर ज़मीनी स्तर पर उतरकर इंसाफ की मांग कर रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में हम आपको राजू ठेहट के बारे में तो बताएंगे ही बताएंगे, साथ ही आपको राजू ठेहट के हत्यारे रोहित गोदारा के बारे में, उसके आगे के प्लान के बारे में बताएंगे, जिसके बाद ये कहा जा रहा है कि रोहित गोदारा rajasthan का सबसे बड़ा डॉन बनना चाहता था, इसीलिए उसने राजू ठेहट की हत्या को अंजाम दिलवाया। साथ ही इस वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि जो इस पूरे मामले में एक अन्य व्यक्ति, जो किसान व्यक्ति थे ताराचंद कड़वासरा, उनकी हत्या के बाद किस तरह से राजनीतिक सरगर्मियां तेज हो चुकी हैं, राजनेता अब अपनी अपनी रोटियां सेकने पर उतारू हो चुके हैं। तीसरी बात इस वीडियो में आपको ये बताएंगे कि जो शूटर थे राजू ठेहट को मारने के बाद वो कहां पर जाकर छिपे थे और किस तरह से वहां पर रात गुजारी थी, क्या खाना खाया था और खाना खाने के बाद जब अगली सुबह हुई तो किस तरह से वहां पर वहां से निकल रहे थे, तभी पुलिस ने उन्हें दबोच लिया। चौथी बात इसी वीडियो में आपको ये बताएंगे कि अब इस पूरे मामले में जहां रोहित गोदारा ने इस हत्याकांड की जिम्मेदारी ली है, तो वहीं अब इस मामले में एक राज्य मंत्री का नाम सामने आ रहा है, जो कि rajasthan सरकार के मौजूदा कार्यकाल में मंत्री के पद पर बैठे हुए हैं। तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक, एक एक बातें आपको विस्तार से बताएंगे राजू ठेहट के बारे में, इस खबर से जुड़ी तमाम छोटी मोटी अपडेट के बारे में। तो यही कहेंगे कि आप अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार, मेरा नाम है देवनाथ पांडे और आप देख रहे हैं BDF NEWS की क्राइम सीरीज खलनायक, जिसमें हम आपको रोजाना सुनाते हैं अपराध की दुनिया की छोटी और बड़ी खबरें। तो सबसे पहले चर्चा करेंगे रोहित गोदारा के बारे में। रोहित गोदारा जो कि कर्पूरी सर का रहने वाला है, rajasthan के बीकानेर जिले का, इस वक्त वो अजरबैजान में छिपा हुआ था और वहीं से बैठकर उसने सीधे सीधे राजू ठेहट की हत्या को अंजाम दिलवाया और वहीं से बैठकर उसने इस पूरे हत्याकांड की जिम्मेदारी ली। लेकिन राजू ठेहट को मारने के पीछे उसका मकसद क्या था? क्या आनंदपाल की हत्या का बदला, बलबीर बानूड़ा की हत्या का बदला, या फिर इसके पीछे की कहानी कुछ और ही निकलकर सामने आ रही है? दरअसल पहले तो ये कहा गया, जो सोशल मीडिया का पोस्ट देखा गया उसमें निकलकर सामने आया कि आनंदपाल सिंह और बलबीर बानूड़ा, इन दोनों की हत्या का बदला उसे चाहिए था, और जिसमें से बलबीर बानूड़ा की तो जेल में मौत हुई थी, जिसे राजू ठेहट ने मरवाया था, जबकि आनंदपाल पुलिस एनकाउंटर में मारा गया था। आनंदपाल की मौत के पीछे उसकी मुखबिरी करने में राजू ठेहट का नाम इन लोगों के हिसाब से, यानी लॉरेंस बिश्नोई गैंग के हिसाब से उसका नाम सामने आया था और तभी से वो उसको मारने की प्लानिंग कर रहे थे। लेकिन अब जानकारी निकलकर सामने ये आ रही है कि आनंदपाल बहुत बड़ा गैंगस्टर था, बलबीर बानूड़ा भी उसी के साथ था, तो उसकी तो मौत हो चुकी है उन दोनों की। राजू ठेहट एक ऐसा गैंगस्टर बचा था जो रोहित गोदारा के आने वाले समय में जो उसके मंसूबे दिमाग में चल रहे थे उसे शायद वो रोक सकता था और इसीलिए उसने उसकी हत्या करवा दी। दरअसल रोहित गोदारा rajasthan का नंबर वन डॉन बनना चाहता था। वो चाहता था कि पूरे rajasthan के अंदर उसकी अकेले बादशाहत हो, उसकी तूती पूरे प्रदेश में बोले। लेकिन राजू ठेहट के जिंदा रहते ऐसा कुछ हो नहीं सकता था, तो शायद इसीलिए उसने राजू ठेहट की हत्या करवा दी।
मीडिया रिपोर्ट की माने तो अब यही बातें की जा रही हैं, पुलिस के हवाले से भी यही सब बातें की जा रही हैं। तो राजू ठेहट का जो हत्यारा है रोहित गोदारा, इसी इच्छा को पाले पहले पवन नाम के फर्जी आईडी पर एक पासपोर्ट बनवाता है। फर्जी पासपोर्ट के जरिए वो अजरबैजान जाता है। अजरबैजान में जब अब उसके खिलाफ यहाँ से लुकआउट सर्कुलर जारी कर दिया गया है, इंटरपोल के जरिए उससे भी पकड़ने की कोशिश की जा रही है। तो अजरबैजान से उसके इटली फरार होने की सूचनाएं मिल रही हैं और कहा जा रहा है इस वक्त रोहित गोदारा इटली पहुंच चुका है। क्या रोहित गोदारा लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने राजू ठेहट की हत्या इसलिए करवाई? क्या उसे आनंदपाल और बलबीर बानूड़ा का बदला चाहिए था या फिर राजस्थान में अपना एक अलग वर्चस्व चाहिए था? हालांकि जैसे जैसे इस पूरे मामले में जांच पड़ताल आगे बढ़ रही है, कई सारे चौंकाने वाले तथ्य निकलकर सामने आ रहे हैं। तो अब इंतज़ार होगा उस वक्त का जब राजू ठेहट का हत्यारा रोहित गोदारा पकड़ा जाता है। वैसे उसके पकड़ने की जो उम्मीदें हैं वो शायद अभी तो फिलहाल नहीं दिखाई दे रही हैं, क्योंकि अगर वो हिंदुस्तान के अंदर होता तो कैसे न कैसे पुलिस उसे गिरफ्तार कर लेती। चूँकि वो विदेश में बैठा हुआ है और विदेश में से अगर किसी भी आरोपी को वापस अपने देश में लाना होता है तो इसकी प्रक्रिया बहुत बड़ी होती है। अगर वो आज भी पकड़ लिया जाए तो शायद उसे लाते लाते यहाँ पर पाँच से छः महीने लग जाएँ। तो रोहित गोदारा कब गिरफ्तार होगा ये तो भविष्य के गर्भ में छिपा हुआ है। लेकिन राजस्थान के अंदर एक और सियासी उफान देखने को मिल। दरअसल ताराचंद कड़वासरा, जिनकी राजू ठेहट के साथ ही उन बदमाशों ने गोली मारकर हत्या की थी, उसके बाद सोशल मीडिया पर उनकी बेटी का एक बहुत ही भावनात्मक तस्वीर वायरल हुआ था और लोग उसे बहुत ज़्यादा देखकर दुखी भी हो रहे थे। बहुत लोग मदद करने के लिए तैयार थे, लोग मदद कर भी रहे हैं। इस पूरे मामले में राजस्थान के ही एक सांसद हैं हनुमान बेनीवाल साहब, उन्होंने बीजेपी और कांग्रेस दोनों पर निशाना साधते हुए कहा है कि जहां पर एक किसान बेवजह मारा गया, एक बेटी का पिता बेवजह मारा गया, वहीं राहुल गांधी की सेवा में, राहुल गांधी के स्वागत में राजस्थान की सरकार अपनी पलकें बिछाए हुए खड़ी है। उसे एक किसान से कोई लेना देना नहीं है। तो एक तरह से आप हनुमान बेनीवाल साहब का ये कहीं ना कहीं आप कंसर्न देख सकते हैं कि वो अपनी चिंता उस परिवार के प्रति दिखा रहे हैं। लेकिन इसे आप दूसरे चश्मे से जब आप देखेंगे तो इसे आप राजनीति का एंगल कह सकते हैं या फिर देख सकते हैं। इस मामले में मैं यहाँ पर नाम नहीं लेना चाहता। दरअसल मीडिया रिपोर्ट के हवाले से अगर बताया जाए तो बीजेपी के ही पूर्व विधायक हैं, वो राजस्थान के एक मंत्री पर आरोप लगाते हुए दिखाई दे रहे हैं कि राजू ठेहट की हत्या में जो शूटर थे वो उनके पनाह में थे और उन्हीं के इशारे पर ये हत्याकांड को अंजाम दिया गया। हालांकि इस मंत्री का जो करीबी है उसने सोशल मीडिया पर एक वीडियो डालकर सफाई पेशकश की है, सफाई की, लेकिन मंत्री साहब ने अभी इस मामले में कुछ नहीं किया है। तो वहीं अब विपक्ष हमलावर हो रहा है कि आखिर राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत साहब अपने उस मंत्री को बर्खास्त क्यों नहीं कर रहे हैं। जब तक उसकी बर्खास्तगी नहीं की जाती तब तक कैसे मालूम चलेगा कि राजू ठेहट को इंसाफ मिलेगा। वैसे देखा जाए तो राजू ठेहट को लेकर जिस तरह से पूरा एक जाट समाज, सड़कों पर उतरता हुआ दिखाई दिया था और बहुत कम समय में यानी कि 24 घंटे के अंदर राजस्थान की पुलिस ने पाताल लोक से भी खींचकर उन बदमाशों को निकाल लिया। उससे देखने को तो मिलता है कि राजस्थान की पुलिस कितनी संजीदगी से इस पूरे मामले को डील कर रही है। राजू ठेठ की हत्या करने के बाद जब शूटर वहां से फरार हुए तो झुंझुनू जिले के पाउक गांव के पहाड़ी के ऊपर एक मंदिर बना है, वहां पर जाकर छिप गए। रात का वक्त था। वहां के पुजारी ने कहा कि पहले तो तीन लोग यहाँ पर आए तो उन्होंने कहा कि हम यहाँ पर रात गुजारना चाहते हैं, कहीं दूर से आए। तो पुजारी को उन बदमाशों पर कोई शक नहीं हुआ, कोई संदेह नहीं हुआ। उन्होंने उसे रहने की वहाँ पर इजाज़त दे दी। क्योंकि वो मंदिर था, वहाँ पर लोग इस तरह से आते जाते रहते थे और मंदिर के अंदर जो प्रसाद बना था उन्हें खाने को भी दिया। अगली सुबह हुई, वो बदमाश बोले यहाँ घूमने की कौन सी जगह है, और घूमने के लिए वो निकल जाते हैं। तभी गोलियों की आवाज़ आती है और तब मालूम चलता है ये तीनों वही बदमाश थे जो राजू ठेहट की हत्या करने के बाद यहाँ पर आए थे। तो मिला जुला कर देखे भाई तो रोहित गोदारा जो इस पूरे हमले का मास्टरमाइंड कहा जा रहा है इस वारदात का, वो अब राजस्थान का नंबर वन डॉन बनना चाहता है और नंबर वन डॉन बनने की चाहत लिए उसने राजू ठेहट की हत्या करवा दी। तो अब मिला जुला कर देखना अहम होगा कि राजू ठेहट तो मारा जा चुका है, राजू ठेहट की हत्या के बाद अब आगे राजस्थान के इन शेखावाटी इलाकों में क्या गैंग वॉर जो लगातार देखने को मिलती है वो ख़त्म हो जाएगी या फिर इसी तरह से ये गैंगस्टर एक के बाद एक पैदा होते रहेंगे। क्योंकि आनंदपाल की मौत के बाद भी यही बातें कही गई थी कि राजस्थान के अंदर अब शांति व्यवस्था बहाल हो जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। और आनंदपाल की मौत के बाद बहुत सारे ऐसे गैंगस्टर देखने को मिले या फिर आनंदपाल की गैंग ही अचानक जिंदा हो गई। तो देखना अहम होगा कि भाई राजू ठेहट के बाद क्या वाकई में sikar राजस्थान अब स्वतंत्र तो हो पाएगा, क्योंकि जिस जगह इस घटना को अंजाम दिया गया है वहाँ पर लोग अब कहीं ना कहीं जाने से डर रहे हैं कि यहाँ पर भाई किसी वक्त गैंग वॉर हो जाता है। तो अब देखना अहम होगा कि आगे क्या कुछ निकल कर सामने आएगा। वैसे आपका क्या कहना है ज़रूर बताइएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। देखते रहिए BDF NEWS। नमस्कार।